नमस्कार किसान भाइयों, मैं anurag sharma Sumitomo chemical India limited से रतलाम टेरिटरी का प्रतिनिधित्व करता हूँ, MP-1 reason से। आज हम जावरा तहसील के गांव Mata ji Badeyla में मौजूद हैं, जहां हमारे अन्नदाता किसान भाई गौरव जी के साथ हम हैं, जिन्होंने हमारे उत्पाद Sumi Blue Diamond का अपने गेहूं की फसल में प्रयोग किया है। Sumi Blue Diamond, जैसा कि हम बात कर रहे थे जिस समय ये उत्पाद हमारे में आया था कि गेहूं की फसल में यूरिया का किसान भाई प्रयोग करते हैं, लेकिन अभी हम देख रहे हैं कि यूरिया की काफ़ी शॉर्टेज मार्केट में मिल रही है और आसानी से यूरिया हमारे किसान भाइयों को नहीं मिल पा रहा है। तो उस कड़ी में Sumi Blue Diamond कहीं ना कहीं यूरिया की मात्रा भी कम कराता है, लेकिन इसके साथ साथ ही जब हम इसका प्रयोग कराते हैं तो उसके जो अंतर हैं वो हमें किस तरीके से दिखाई देते हैं, वो कलर में, फसल की वृद्धि में और फसल के अतिरिक्त फुटाव में, जो कहीं ना कहीं सीधे जाके आपके उत्पादन बढ़ाने का काम करते हैं। तो आइए हम जानते हैं अपने किसान भाई से जिन्होंने इसका प्रयोग करा है, उन्हें अपनी इस गेहूं की फसल में Sumi Blue Diamond का प्रयोग करने के बाद क्या अंतर देखने को मिले।
हम्म, Sumi Blue Diamond एक्चुअली मैं अ, यहाँ पास ही बरगढ़ के गांव, अ, बरगढ़, सॉरी बाराखेड़ा गांव के पास एक अ, दवाई की, अ, क्या नाम है, हाँ कु, हाँ सॉरी कुशल अ, बीज भंडार की एक अ, दुकान है।
दुकान है कुशल बीज,
वहाँ पर मैं अपना अ, अदर खाद लेने गया था, लेकिन वहाँ पर सर से मेरी मुलाकात हुई। अ, सर ने अ, मुझसे पूछा कि और कौन कौन सी फसल लगाते हो आप। मैंने कहा सर हम गेहूँ और अ, हमारा लहसुन प्याज आदि हम लगाते हैं। तो कि ग- अ, फिर सर ने हमें बताया कि आप गेहूं में और क्या डालते हो, क्या कौन सा खाद डालते हो। तो हमने बताया सर हम बारह बत्तीस और अ, पोटास भी डालते हैं और यूरिया का उपयोग करते हैं। तो सर ने हमें ब्लू, अ, Sumi Blue Diamond के बारे में बताया अ, कि ये अ, Sumi Blue Diamond आप डालोगे तो आपको यानी यूरिया की मात्रा ज़्यादा नहीं डालना है, यानी समथिंग यानी बारह किलो
मतलब जहां अगर मैं कहूं कि एक बोरी यूरिया जो दो बीघे में डाल रहे हैं उसे आधा करना है और उसमें हमारा ये Sumi Blue Diamond मिलाना है।
Sumi Blue Diamond डालना।
तो Sumi Blue Diamond डालने के बाद गौरव भाई क्या आपको अंतर देखने को मिला?
नहीं, एक्चुअली मैंने फर्स्ट पानी जब दिया तो मैंने कोई भी इसमें खाद यूज़ नहीं किया था। मैंने सेकंड पानी में अभी इस गेहूं को मैंने सेकंड पानी दिया है और इस सेकंड पानी के समय हमने एक बोरी दो बीघे में एक बोरी बारह बत्तीस डाला है और बीस किलो, मात्र बीस किलो मैंने यूरिया लिया है और साथ में पाँच किलो आ, मैंने ब्लू डाय-, Sumi Blue Diamond का उपयोग किया है। जिस और मैंने इसके आ, चेक करने के लिए नज़दीकी मैंने दो आ, मेरे पार्टी है जो हम बोलते हैं वो मैंने छोड़ दिए थे, उसमें हमने नहीं डाला चेक करने के लिए ताकि हमें पता चले कि आखिर इसका रिजल्ट कैसा क्या है। तो का दोनों और उस उन दो में और इन दो में और बाकी गेहूं में काफ़ी अंतर है। वो दो, दो पार्टियों की जो ग्रोथ है काफ़ी कम है और इसका रिजल्ट मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। तभी मैंने सर को कॉल भी किया, मैंने कहा सर आपका जो ब्लू, Sumi Blue Diamond जो है वो काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है और काफ़ी अच्छा रिजल्ट इसका मिला है हमें।
तो आप अपने अन्य किसान भाइयों को भी कहेंगे कि जहाँ यूरिया केवल ग्रोथ के लिए वो डालते हैं तो
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आ, मैं सभी किसान भाइयों से ये कहना चाहूँगा कि वो एक बार Sumi Blue diamond का प्रैक्टिकल ही कर ले ना अगर सारे खेत में ना डाले तो कहीं किसी एक खेत में डालकर देख ले तो उससे आपको रिजल्ट भी पता चलेगा और काफ़ी अच्छी चीज़ है और हमें यूरिया भी कम मात्रा में डालना पड़ेगा।
तो देखा आप सभी ने कि किस तरीके से हमारे Sumi Blue diamond के प्रयोग करने के बाद हमारे किसान भाई को जो परिणाम देखने को मिले हैं। तो मैं आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से अन्य किसान भाइयों को जो दूसरे ज़िले गाँव से हमें अगर सुन रहे हैं कि वह इस खाद का अपनी गेहूँ की फ़सल में शीघ्र अतिशीघ्र प्रयोग करें। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो पहले यूरिया के साथ जाए, वो गेहूँ की किसी भी अवस्था में इसका प्रयोग कर सकते हैं, जिससे उन्हें न केवल हरापन और वृद्धि मिले, साथ ही साथ उनका अतिरिक्त कल्ले का फुटाव हो, जिससे उनका उत्पादन भी बढ़े।
फुटाव काफ़ी अच्छा है इसमें।
जी तो आगे हम इसी तरीके से अपने किसी अन्य गाँव में अन्य किसान भाई के साथ जुड़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।